जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को गोली मारी गई थी। इसके कुछ घंटे के बाद अधिकारियों ने उनके मौत की पुष्टि की। बता दें कि शिंजो आबे शुक्रवार को जापान के नारा सिटी में भाषण दे रहे थे। उसी दौरान उन पर एक हमलावर ने जानलेवा हमला कर दिया। जापान के N H K world news का दावा है कि अधिकारियों ने शिंजो आबे की मौत की पुष्टि की है। हमलेवर को लेकर चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने शुक्रवार को बीजिंग में एक दैनिक ब्रीफिंग में कहा कि जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे पर हुए हमले से चीन सदमे में है। चीन उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता है और उम्मीद करता है कि वे खतरे से बाहर हो जाएंगे और वो जल्द ही ठीक हो जाएंगे। इस हमले को लेकर जानकारी सामने आई है कि हमलावर रैली में पत्रकार बनकर आया था और मौका पाकर शिंजो आबे को गोली मार दी। वहीं डॉक्टरों की टीम उन्हें बचाने की पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन उनकी हालात में कोई सुधार होता नहीं दिख रहा है। हमले के बाद जापान के मौजूदा प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा ने देश को संबोधित किया। इस दौरान वो भावुक भी दिखे। उन्होंने एक बयान में हमले की निंदा करते हुए कहा, यह बर्बर और दुर्भावनापूर्ण है और इसे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। हम वो सब कुछ करेंगे जो हम कर सकते हैं। इस समय डॉक्टर शिंजो आबे के बचाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं। बता दें कि यह घटना उस वक्त हुई जब वो जापान के नारा सिटी में भाषण दे रहे थे। सड़सठ वर्षीय शिंजो आबे का हार्ट फेल हो गया है और उनके शरीर के अंगों ने काम करना बंद कर दिया है। डॉक्टरों को उनके बचने की उम्मीद काफी कम है। वहीं गोली मारने के आरोप में इकतालीस वर्षीय व्यक्ति तेत्सुया यामागामी को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया गया है। Bureau report, the Khabardar news.